सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 21 फरवरी यानी कि मंगलवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट एंट्री स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे निफ्टी बैंकनिफ्टी का, ताकि हमको क्रूशियल लेवल पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का हमने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों मैंने क्लियरली आप लोगों को एक बात बताई थी, ये जो लाइन लगा रखी है कल की लगा रखी है, और ये जो पॉइंट बताया था दोस्तों मैंने आपको एक रीटेस्ट पॉइंट बताया था। हिट द लाइक बटन जिन लोगों ने दोस्तों एनालिसिस को एंजॉय किया। मैं जब ये मार्केट पॉजिटिव बन रही थी, तीन पॉजिटिव कैंडल बना दी थी, बल्कि दूसरी कैंडल में ही मैं पुट साइड चला गया था और मैंने आपको एक पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी भी दिया था TELEGRAM पे। बहुत बढ़िया हमको दोस्तों उसमें प्रॉफिट मिला, हमको मेरे ख्याल से एक सौ चालीस पचास पॉइंट हमको उसमें पुट साइड देखने को मिले और हम अपनी एनालिसिस के अनुसार चले। लेकिन दोस्तों कुछ हेटर्स, देखिए आपको एक चीज़ बताता हूं दोस्तों, ये जो रीटेस्ट पॉइंट है किस किस ने दोस्तों इसको अपने खुद के दम पर एनालिसिस किया, मतलब वीडियो देख के और खुद के दम पर पुट साइड जाने का सोचा, वो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, क्योंकि मुझसे मुझे उससे लगेगा कि हाँ भाई आप कुछ ना कुछ सीख रहे हो। क्योंकि दोस्तों जब हम पुट साइड गए थे तो एक ग्रीन कैंडल बनते ही बहुत सारे लोग पॉजिटिव हो गए थे, लेकिन मैं ट्रेड में बना रहा था, मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दिया था TELEGRAM पर, मैं आपको दिखाऊंगा बाद में। और लेकिन कुछ हेटर्स दोस्तों आए, मुझे बोले कि 220 पे बोला था, 222 से ऊपर निकल गया, फिर 210 से आ गया। मैं बोला अरे भाई मैं आपको इधर ट्रेडिंग करवाने के लिए नहीं बैठा हूं, मैं पुट साइड था। मेरा कहने का मतलब ये था कि लॉजिक के अनुसार हम पुट साइड थे और हम मार्केट गिरी, वो कैसे आपको ट्रेड करना है, कैसे आपको पेपर ट्रेड करना है, वो खुद को आपको थोड़ा बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। मैं अपना जस्ट व्यू शेयर करता हूं। हालांकि दोस्तों अब मैं ज़्यादा हेटर्स को गौर करता नहीं उनके ऊपर, अगर कोई बात चुभती है तो मैं उनको उसी जवाब में रिप्लाई देता हूं, और जो ये बकवास करने आते हैं उनको मैं ग्रुप से ही निकाल देता हूं, क्योंकि भाई अगर आपको पसंद ही नहीं है तो ग्रुप के अंदर क्या कर रहे हो आप, निकल जाइए। ये कोई कॉल टिप्स का ग्रुप थोड़ी है, सौ परसेंट फ्री है। एक बंदा आगे बोलता है तू एक एक लोट का स्क्रीनशॉट भेजता है, तू इतना वो है तो तू ये ये क्यों नहीं कर लाता। भाई एक एक लोट सा मेरे भेजने का मतलब है कि आपको एंट्री एग्जिट वगैरह का पता लगे। मैं आपको एक एक लाख के बीस बीस लाख के झूठे स्क्रीनशॉट दिखा के आपको मैं मैं आपको लूटने का प्रयास नहीं कर रहा हूँ। मेरे को मैं किसी से पैसे नहीं लेता हूँ, ना ही मेरे को किसी को लोभ है कि भाई मेरे को पेड ग्रुप बेचना है और मैं आपको एक लाख के स्क्रीनशॉट दिखाऊंगा, आइए मेरे पेड ग्रुप में, ऐसा कुछ नहीं। इसलिए मैं वो स्क्रीनशॉट भेजता हूँ। कोई बोलता है आप लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करवा रहे हो, आप भीख मांग रहे हो, भाई मेरी रोजी रोटी है ये, आप कुछ भी बोलो भाई, आप ग्रुप को ही ज्वाइन मत किया करो जो लोग हेटर्स हैं। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है भाई, बिना बात के आप मैसेज मत किया करो, वरना फिर आप बोलते हो कि ग्रुप से निकाल दिया, क्योंकि मैं ऐसे लोगों को नहीं रखना चाहता भाई जो मेरे साथ मेरे जो फेवर में लोग हैं, जो मुझे बहुत सारे लोग प्यार करते हैं, उनका भी हौसला तोड़ें। चलिए दोस्तों कल का डिस्कशन कर लेते हैं। कल देखिए दोस्तों मार्केट ना थोड़ी सी फंस सकती है। ऐसा दोस्तों मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि क्लोजिंग ऐसी जगह पे आई है, कल ना बहुत सारे स्टॉप लॉस हिट हो सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है क्लोजिंग बेसिस पे कि मार्केट जहां पे क्लोज हुई है, यानी कि क्लोजिंग आई है चालीस हज़ार सात सौ एक पे। तो प्लानिंग हमारी कैसी रहेगी, देखिए हर 200 पॉइंट पे बैंक निफ़्टी में और हर 100 पॉइंट पे निफ़्टी में आपको दिखेगा सप्लाई और डिमांड एरिया, यानी कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस दिखेगा, सेलिंग और बाइंग एरिया दिखेगा। अब यहाँ पे पहले ये रिटेस्ट लेवल था, अब रिटेस्ट लेवल हो गया है ये। मैं एक लाइन लगाकर आपको बता देता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। एक जस्ट सेकंड, ये वाला जो पॉइंट है दोस्तों ये एक रिटेस्ट पॉइंट बन गया है अब, यानी कि अगर फ्लैट ओपन होती है बैंक निफ़्टी, फ्लैट ओपन होने के बाद चालीस हज़ार नौ सौ के आसपास जाती हो और इस टाइप का एक नेगेटिव कैंडल बना के, मतलब टॉप से इस टाइप से कैंडल बना के क्लोजिंग देना नीचे शुरू कर देती है, तो हम हमारे हमारे लिए पुट साइड का बेस्ट स्टडी बन सकता है, क्योंकि फिर हमारे पास ना स्पेस बन जाएगा। पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और वन इस टू टू हमारा टारगेट होगा, हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। ध्यान सुनिए दोस्तों, फ्लैट ओपन होनी चाहिए और इस इस एरिया के आसपास जाके, जो कि चालीस हज़ार नौ सौ आठ सौ अस्सी का लेवल है, यहाँ पे जाके कोई नेगेटिव कैंडल बना के और उसका लो ब्रेक होना चाहिए। जैसे यहाँ पे अगर आप देखोगे मार्केट ने दो तीन कैंडल, ये एक नेगेटिव कैंडल बनाई और फिर इसका लो ब्रेक हो गया। इस टाइप से अगर यहाँ पे भी होता तो फिर हमको पुट साइड स्पेस मिल जाएगा और हमको एक अच्छा ट्रेड मिलने के चांस हैं। कॉल साइड दोस्तों कब जाने की कोशिश करूंगा मैं, फ्लैट ओपन हो, फ्लैट ओपन होने के बाद चालीस हज़ार नौ सौ के ऊपर निकले, हल्का सा रिटेस्ट करे, ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली ऊपर निकल जाए फिर मैं ट्रेड नहीं करने वाला हूं। ब्रेक होना चाहिए, ब्रेक होने के बाद हल्का सा रिटेस्ट बने और फिर पचास साठ पॉइंट का मैं स्टॉप लॉस डाल के इकतालीस हज़ार दो सौ के टारगेट के लिए मैं कॉल साइड प्लानिंग कर सकता हूं। या फिर दोस्तों एक सिनेरियो ये बन, ये बन सकता है कि फ्लैट ओपन हो, इस जोन में आने के बाद अपना टाइम स्पेंड करे और फिर ब्रेकआउट देती है अगर ग्यारह बारह बजे के आसपास, तो भी हम पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के 200-300 पॉइंट के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। ये दोस्तों कल इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। यहाँ पे कल बहुत सारे लोग फंसने वाले हैं, इसलिए प्रॉपर ब्रेकआउट प्रॉपर ब्रेकडाउन पे ही ट्रेड करें। आज मैं पुट साइड, बहुत सारे लोग बोल रहे थे सर आप पॉजिटिव मार्केट में पुट साइड कैसे चले गए, भाई रोज की एनालिसिस की वीडियो देखा करो। हमने ये पॉइंट बिल्कुल हमारा एक रिटेस्ट पॉइंट था, मैंने थोड़ा सा इंतजार जरूर किया, हाँ थोड़ा सा पहले एंट्री जरूर किया, लेकिन ये प्रॉपर ब्रेकआउट नहीं था। प्रॉपर ब्रेकआउट होता है दोस्तों, ब्रेकआउट देने के बाद या तो रिटेस्ट करे या फिर इसके ऊपर कैंडल क्लोज करना शुरू कर दे, तो ब्रेकआउट माना जाता है कि ये ब्रेकआउट स्पेशली है। और ऊपर 50 दिन का और 200 दिन का मूविंग एवरेज है, हम कैसे बुलिश हो सकते हैं। लेकिन भाई अब सीखने वालों को तो ये बहुत अच्छी बातें हैं, अब जो टांग खींचने या फिर कॉल टिप्स लेने आते हैं उनके लिए तो भाई क्या ही बोले अब, ठीक है।
चलिए, मुझे प्यार करने वाले बहुत ज़्यादा लोग हैं भाई, इन लोगों को मैं इग्नोर करता हूँ। और दोस्तों फ्लैट ओपन होती है तो हम पुट साइड कब जाएंगे? देखिए बाइंग एरिया मैं आपको बता देता हूँ, चालीस हज़ार जो पाँच सौ का लेवल है, जो इस इस जोन से थोड़ा सा ऊपर है, ये एक साइकोलॉजिकल लेवल है। तो अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन होने के बाद चालीस हज़ार छः सौ के नीचे निकलना शुरू करती है, पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, लेकिन हमारा टारगेट छोटा हो जाएगा चालीस हज़ार चार सौ पचास का और 500 के बीच का पुट साइड का हमारा ये टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। वैसे दोस्तों चालीस हज़ार चार सौ से लेके और चालीस हज़ार दो सौ के बीच में ये बिल्कुल भी नो ट्रेडिंग जोन है। इस जोन में अगर मार्केट आपको ओपन होती दिखती है तो प्लीज़ ट्रेड ना करें, मतलब मैं नहीं करूंगा भाई आपको, आप मैं ये क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आप हिस्ट्री में जाके देखोगे तो ये सारा एक बाइंग एरिया और यहाँ पे मार्केट आके उलझ सकती है। अगर दोस्तों गैप अप और गैप डाउन ओपन होती है तो क्या करेंगे, नौतीस वाली हमको स्ट्रेटजी अप्लाई करनी पड़ेगी, क्योंकि जब मार्केट एक स्विंग में फंसती है, एक डिस्टर्ब हो जाता है चार्ट, तो हमको वो स्ट्रेटजी बहुत काम आती है। जैसे आज भी अगर आपने नौतीस वाली स्ट्रेटजी को अप्लाई किया होगा तो जब भी कैंडल इसके नीचे आई और क्लोज दिया तो हमको एक बहुत बढ़िया ट्रेड मिला होगा। मतलब मेरे ख्याल से तो फंड दो गुना से तीन गुना जरूर हुआ होगा जिसने नौतीस वाली स्ट्रेटजी को फॉलो किया होगा। सौ परसेंट फ्री में दोस्तों वो स्ट्रेटजी मैंने सिखा रखी है। वीडियो के, इस वीडियो के एंड बट आई बटन में मैं उसका लिंक डाल दूंगा, आप उस वीडियो को जरूर देखना। बहुत बड़े बड़े प्रॉफिट देती है जब देती है, और सौ में से दोस्तों अस्सी बार उसकी ट्रेड सक्सेस जाती है। और फ्री में आपको स्ट्रेटजी एक्सेप्शन के साथ मैंने सिखाई है, एक्सेप्शन फॉलो करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर दोस्तों गैप अप ओपन होती है इस जोन के आसपास, जो कि एक रीटेस्ट जहां से आज मार्केट गिरी है, यहां पे अगर गैप अप ओपन होती है तो मार्केट फिर से गिर सकती है। देखिए कैसे प्लानिंग रहेगी, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल बनने देना किस टाइप की बन रही है। अगर इस टाइप की कोई नेगेटिव कैंडल बन रही है तो हम उस कैंडल को मार्क करेंगे दोनों साइड से। अगर ये कैंडल दोस्तों अगर बीच में भी बन जाती है नेगेटिव, कोई भी अगर कैंडल बनती है, अगर ये अपसाइड इसको ब्रेक कर रही है तो हम कॉल साइड जाने की प्लानिंग करेंगे इस स्विंग से ऊपर, जो कि इकतालीस हज़ार दो सौ पचास साठ का लेवल है। इसके ऊपर अगर गैप अप ओपन होकर अपने आप को होल्ड करके निकल के प्राइस एक्शन बनाती है तो ये पचास और दो सौ दिन दोनों दिन का मूविंग एवरेज कट जाएगा और हमारा पहला टारगेट इकतालीस हज़ार छह सौ का पाँच सौ का ये हो जाएगा। पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अगर दोस्तों मान लीजिए पंद्रह मिनट की कैंडल आपने मार्क कर दी और पंद्रह मिनट की कैंडल मार्क करने के बाद ये नीचे की साइड एक कैंडल क्लोज दे दिया, ठीक है, क्लोज देने के बाद जब भी मार्केट उसके नीचे निकलेगी दिन का हाई हमारा स्टॉप लॉस रहेगा और टारगेट हमारा चालीस हज़ार सात सौ वापस से यही हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। ये चीज़ दोस्तों आप याद रखिएगा, ये जो इंपॉर्टेंट ये लेवल है और ये लेवल अब इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं मार्केट के अंदर। यहाँ पे बहुत सारे लोग फंसने वाले हैं, तो अगर आपको यहाँ पे जाने के बाद ट्रेड समझ में ना आए तो कल करिए ही ना, क्योंकि जरूरी नहीं है कि हर रोज आपको बड़े बड़े टारगेट मिलेंगे। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन हो गई तो क्या करेंगे, मान लीजिए चालीस हज़ार चार सौ, तीन सौ पचासी इस रेंज में ओपन होती है और पहली कैंडल कोई बुलिश बन जाती है तो उस कैंडल का हाई ब्रेक होते ही हल्का सा प्राइस एक्शन बनते ही दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के हम सौ दो सौ पॉइंट के लिए कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। लेकिन दोस्तों अगर गैप डाउन ओपन होने के बाद एक नेगेटिव कैंडल बनती है और फिर उसका लो ब्रेक होना शुरू हो जाता है, इस जोन के नीचे आना शुरू हो जाती है, तो पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वन इस टू टू टारगेट के लिए हम पुट साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं। वैसे रीटेस्ट का दोस्तों याद रखना, एक चीज़ हमेशा याद रखिए, अगर मार्केट गैप अप ओपन हो रही है और अपने आप को होल्ड कर रही है इस रेंज में तो मार्केट ब्रेकआउट दे सकती है, एक जोन बनाएगी अगर टाइम स्पेंड करेगी तो। और जब जोन ब्रेक होगा अपसाइड तो हम कॉल साइड जाते हैं, और अगर गैप डाउन ओपन होकर अपने आप को होल्ड कर देती है, मतलब बायर नहीं है मार्केट में जो कि ऊपर लेके आए, तो होल्ड करने के बाद मार्केट में डाउन साइड जाने के थोड़ा सा ज़्यादा चांस रहते हैं। अब दोस्तों ए, सारे सिनेरियो मैंने बता दिए, बाकी आपको ऑप्शन चैन में समझ में आएगा। मैं इकतालीस चालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी यही लेवल बचा भाई। मार्केट ना छोटे छोटे कल टारगेट बुक करने पड़ सकते हैं, दो सौ तीन सौ पॉइंट की रेंज में आपको ऊपर नीचे होती हुई, यानी कि दोनों साइड मौके देती हुई आपको दिख सकती है बैंक निफ़्टी और निफ़्टी दोनों। बाकी दोस्तों मैं पीसीआर डेटा अपडेट कर दूंगा, और अगर मैं आपको स्टडी दिखाऊं TELEGRAM पे तो हमारी ये स्टडी थी, इकतालीस हज़ार सौ का पुट था और पेपर ट्रेड करने के लिए कोई कॉल टिप्स नहीं, कहीं इसको कोई कॉल टिप्स ना माने। और इसने दोस्तों अगर मैं हाई दिखाऊं तो एक सौ तीस पॉइंट तो इसमें और भी ज़्यादा थे भाई, लेकिन मैंने यहीं तक अपडेट किया। हमारा दोनों टारगेट हमारे इसमें हिट हो चार सौ तीस का था भाई, दो सौ दस से चार सौ तीस, ठीक है, मेरे ख्याल से फंड डबल ही हो गया। तो अच्छा खासा आज हमको, मैंने, मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ। खैर मैंने तो ये पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी दिया था, बाइंग एरिया और सेलिंग एरिया मैंने यहाँ पे आपको क्लियरली बता दिए थे, सुबह का व्यू दे दिया था। ये दोस्तों सौ परसेंट फ्री चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इस चैनल का, ओरिजिनल चैनल का, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन करें। अगर सर्च करोगे इस लोगों से, इस नाम से आपको बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, सब्सक्राइबर भी हो सकता है हमसे ज़्यादा मिल जाए, लेकिन वो बोट सब्सक्राइबर हैं, फेक सब्सक्राइबर हैं। हमारी पोस्ट पर उनचास हज़ार, पचास हज़ार, चालीस हज़ार ऐसे व्यूज़ मिलेंगे, फेक सब्सक्राइबर वालों के फेक चैनल के इतने ज़्यादा व्यूज़ नहीं मिलेंगे। तो आप समझ जाना, प्लीज़ मेरे नाम से किसी को पैसे ना दें, ठीक है। और मेरा कोई पेड ग्रुप नहीं है, मैं ही मैं कोई कॉल टिप्स एडवाइस नहीं देता हूँ, मेरा काम सिखाने का है। और मेरे नाम से किसी को पैसे ना दे, मेरा कोई व्हाट्सएप ग्रुप भी नहीं है, ना ही मेरा कोई ईयरली मंथली वीकली प्लान है, तो ठीक है। कॉल टिप्स के नाम पर मेरे नाम पर पैसे ना दें किसी को, ठीक है। और भाई कोर्स करने के नाम पर भी बहुत सारे लोग फ्रॉड कर रहे हैं, मेरे नाम से पैसे लूटते हैं, प्लीज़ एक बार वेरीफाई आप ज़रूर कर ले भाई। आप ओरिजिनल चैनल को ही ज्वाइन करें, सारी प्रॉब्लम आपकी वैसे ही सोल्व हो जाएगी, क्योंकि वहीं पे मैंने अपना इनबॉक्स का लिंक दे रखा है। और दोस्तों चैनल पे आए तो कॉल टिप्स लेने के लिए ना आए, सीखने के लिए आए, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए निफ़्टी का देख लेते हैं दोस्तों। निफ़्टी की क्लोजिंग आई है सत्रह हज़ार आठ सौ चौवालीस के आसपास, ठीक है। हम राउंड लेवल पे ही निफ़्टी में भी ट्रेड करेंगे। कल भी मैंने आपको एक चीज़ बोली थी, नौ सौ के नीचे निकलती है तो हमको आठ सौ के टारगेट देखने को मिल सकते हैं, नौ सौ के ऊपर निकलती है तो अट्ठारह हज़ार के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। मार्केट ओपन हुई बिल्कुल हमारे सेलिंग एरिया में जाके, और मार्केट थोड़ा सा एक फेक ब्रेकआउट दिखा के, मैंने कल क्या बोला था कि अट्ठारह हज़ार तक का लेवल आप सेलिंग एरिया ही माने ऑप्शन चैन के अनुसार, और अब भी है, तो यहाँ से मार्केट डाउन साइड आ सकते हैं। जिसने दोस्तों एनालिसिस को फॉलो किया होगा बहुत अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा।
अभी हमारी एनालिसिस सेम रहने वाली है, रिटेस्ट पॉइंट है निफ्टी के अंदर सत्रह हज़ार आठ सौ, सत्रह हज़ार नौ सौ का। फ्लैट ओपन हुई सत्रह हज़ार नौ सौ के ऊपर निकल के हल्का सा प्राइस सेक्शन अगर बना देती है, सत्रह हज़ार नौ सौ के ऊपर कैंडल क्लोज होना शुरू हो जाती है तो बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के अठारह हज़ार के टारगेट के लिए या फिर सत्रह हज़ार नौ सौ अस्सी के टारगेट के लिए हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अगर फ्लैट ओपन हो गया सत्रह हज़ार आठ सौ के नीचे निकलना शुरू करती है, देखिए ये एक बाइंग एरिया जरूर है, जैसा कि कल मैं आपको ये भी एक बाइंग एरिया बता रहा था, एक बार तो इसको थोड़ा सा रेस्पेक्ट किया लेकिन इसको तोड़ दिया क्योंकि मैंने बोला था कि इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। अब ये बाइंग एरिया थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है दोस्तों, लेकिन एक राउंड लेवल के हिसाब से हम पुट साइड हमारा जाना बनता है ऑप्शन चैन के अनुसार, यानी कि सत्रह हज़ार आठ सौ बीस तीस के नीचे, आठ सौ के नीचे निकलना शुरू करती है तो सत्रह हज़ार सात सौ बीस तीस के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। अगर दोस्तों gap up gap down open होती है, मान लीजिए इसके बीच में ओपन होती है कहीं, तो वेट करेंगे कब अठारह हज़ार के आसपास जाए, कोई नेगेटिव कैंडल बनाए तो हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे उस कैंडल का हाई स्टॉप लॉस डाल के। और अगर डाउन साइड आती है और जहां पे आज क्लोजिंग दिया है यहाँ पे अगर कोई पॉजिटिव कैंडल बनाती है तो हम रिकवरी प्लान करेंगे। ऐसे ही दोस्तों गैप डाउन में अगर इस जोन में ओपन हो जाती है और इस जोन को ओपन होने के बाद डायरेक्टली ब्रेक डाउन कर देती है, जो कि सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर का लेवल है, पचहत्तर का लेवल है, तो हम सत्रह हज़ार सात सौ के टारगेट के लिए पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और यहाँ पे कोई पॉजिटिव कैंडल बनाती है तो हम नौ तीस वाली स्ट्रेटजी अप्लाई करेंगे, जैसे ही उसका हाई ब्रेक होगा पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का और हल्का सा रीटेस्ट होगा, हम सौ पॉइंट के टारगेट के लिए कॉल साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं। बाकी चार्ट के से अच्छा आज आपको ऑप्शन चैन में निफ्टी का समझ में आएगा, क्योंकि निफ्टी में तो कल भी कुछ मुझे नहीं दिख रहा था, ये आ ही गया इतना बड़ा मोमेंटम, क्योंकि थोड़ा सा रिस्की था। और ओपनिंग के ऊपर दोस्तों डिपेंड करता है मार्केट में। देखिए अगर मार्केट दोस्तों आपको डायरेक्टली इस सेलिंग एरिया में कल ओपनिंग करती है तो हमारे लिए ट्रेड आसान होगा, पुट साइड हमारे पास स्पेस है। लेकिन अगर दोस्तों फ्लैट ओपन हो गई तो फिर हमारे पास क्या स्पेस बच गया, पचास पॉइंट का नीचे है, पचास पॉइंट का ऊपर मूविंग एवरेज आ गई, तो क्या स्पेस बचा। और अगर जैसे आज सेलिंग एरिया में चली गई तो हमारे पास स्पेस बच गया था, इसलिए ओपनिंग डिपेंड करती है मार्केट में कि कितने बड़े टारगेट मिल सकते हैं, कितना बड़ा स्पेस क्रिएट हो गया है। अगर दोस्तों मैं आपको निफ्टी का चार्ट दिखाऊं, सॉरी निफ्टी के ऑप्शन चेन दिखाऊं तो अभी आपको क्लियरली दिख जाएगा सत्रह हज़ार आठ सौ पे आपको बहुत ज़्यादा तेजी वाले मिल जाएंगे मंदी वालों के मुकाबले, यानी कि अगर ये लेवल ब्रेक होता तो ये सभी लोग ट्रैप हो जाएंगे और सत्रह हज़ार सात सौ के भी टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। सत्रह हज़ार नौ सौ के ऊपर निकलती है तो फिर यहाँ पे यहाँ पे भी भाई बहुत ज़्यादा मंदी वाले बैठे हैं और फिर नौ सौ पचास पे नहीं बैठे हैं, सीधे अठारह हज़ार पे बैठे हैं, यानी कि सत्रह नौ सौ के ऊपर निकलते तो ये लोग ट्रैप हो जाएंगे और अठारह हज़ार के टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं। और अठारह हज़ार के आसपास अगर डायरेक्टली ओपन हो तो बिल्कुल मार्केट डाउन साइड आ सकती है सत्रह हज़ार नौ सौ तक, क्योंकि मेजर यहाँ पे आपको बहुत सारे मंदी वाले देखने को मिलेंगे, यानी कि कॉल राइटर देखने को मिलेंगे। और अठारह हज़ार के आसपास ओपन होके इसके ऊपर निकल जाती तो फिर तो बड़ा मोमेंटम आ सकता है, क्योंकि फिर ये लोग ट्रैप हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी है। जैसे ही ये ट्रैप होंगे तो पोजीशन काटेंगे और मार्केट में एक शॉर्ट रिकवरी आ सकती है, शॉर्ट कवरिंग सॉरी आ सकती है। नहीं, बैंक निफ्टी का देखिए, बैंक निफ्टी में राउंड लेवल है भाई, चालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल बाइंग एरिया है, इकतालीस हज़ार का लेवल सेलिंग एरिया है, ठीक है।
अगर यहाँ पे मार्केट आपको मिलती है तो रिकवरी आ सकती है, यहाँ पे आपको मार्केट मिलती है तो नेगेटिव कैंडल बनते ही मार्केट डाउन साइड आ सकती है। बीच में अगर मार्केट ओपन हुई तो जैसा कि मैंने आपको चार्ट में बताया totally stop loss hunting market होगी और लेवल में आने का वेट कीजिए। अगर बीच में ओपन होती है तो इकतालीस हज़ार पे आने का वेट कीजिए पुट साइड जाने के लिए, और अगर नीचे जाती है तो इकतालीस हज़ार पाँच सौ, चार सौ का लेवल का वेट कीजिए रिकवरी प्लान करने के लिए। I hope आपको दोस्तों समझ में आया होगा। बाकी पीसीआर डाटा आज जरूरत नहीं थी क्योंकि हमारा टारगेट हिट हो गया था, लेकिन जैसे ही जरूरत होती है और ज़रूरी होता है पोस्ट करना तो मैं आपको TELEGRAM पे पीसीआर डाटा लाइव अपडेट दे दूंगा मार्केट में, तो आप TELEGRAM को जरूर फॉलो करें ताकि आपको काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। बहुत सारे लोग बोलते हैं तो ट्रेडिंग डीमेट अकाउंट, भाई मैं कोई पेड ग्रुप बेच के लोगों को लूट तो नहीं रहा ना, मैं ज़बरदस्ती ये भी नहीं कर रहा हूँ कि आप मेरे डीमेट अकाउंट ओपन कीजिए, उससे मेरी हेल्प होती है, मेरी रोजी रोटी है भाई शेयर मार्केट। आप इसको ये कैसे बोल सकते हो कि चिंदी चोरों की तरह तू ये मांग रहा है वो मांग रहा है। भाई मुझे पता है आप कौन हो, किस ग्रुप के मेंबर हो और मुझे क्यों हेट कर रहे हो। कुछ नहीं है भाई, इतने चाहने वाले हैं मेरे, आपको पता है, लाइक देख लेना वीडियो के ऊपर, अगर उन्होंने ना फूक भी मार दी तो उड़ जाओगे आप लोग जी, जितने भी हेटर्स हैं। और मुझे मत ज्वाइन करो भाई, मैं कब बोल रहा हूँ आप मुझे ज्वाइन करो, रिक्वेस्ट है आप प्लीज़ किसी का हौसला मत तोड़ा करो। हालांकि मैं तो इग्नोर करना शुरू करूँ, मैं तो भाई जिसका मेरे पास TELEGRAM पे मैसेज आता है ना कॉल टिप्स मांगने का, या फिर रिकवर करवा दो मेरा, मेरे को कॉल टिप्स दे दो चार पाँच, या फिर तू ये है तू वो, मैं डिलीट ग्रुप से ही रिमूव कर देता हूँ उसको ब्लॉक करके। क्या फ़ायदा भाई ऐसे लोगों को रखने का। तो दोस्तों आप सपोर्ट आपका ऐसे ही बना रहे, प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये वीडियो पहुंच जाए। आपका क्या व्यू है मुझे लेकर आप कमेंट में बता सकते हो। एक एक बंदे के मैं कमेंट पढ़ता हूँ, मुझे काफ़ी हौसला मिलता है आपकी, आपके व्यूज़ और आपके कमेंट पढ़ के, आपको जो आप व्यूज़ देते हो कमेंट में। और अगर आप इस चैनल पर दोस्तों नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। ये जोन दोस्तों मैं डिलीट कर देता हूं क्योंकि रीटेस्ट लेवल 17,900 का है अभी, तो ये जोन मैंने डिलीट कर दिया क्योंकि इसका काम खत्म हो गया, ये टेस्ट हो गया है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।